जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे B A B Com B S C B L L B U G और M A M Com M S C L L B P G C L C fourth round के लिए कॉलेज में कितनी सीटें खाली हैं, हमें कैसे चेक करना है। वैसे तो C L C fourth round अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं कि सर जो C L C fourth round अभी वैसे तो स्टार्ट नहीं हुआ है, अगर आएगा तो उस राउंड के लिए कॉलेज में हमें कितनी सीट मिलेगी, या हम जिस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं उस कोर्स के लिए सीटें अवेलेबल भी हैं या नहीं है। ठीक है, तो हम इस चीज़ों को अभी से चेक कर सकेंगे कि हमारे कॉलेज में सीटें खाली हैं या नहीं है। तो मैं सारी चीज़ें बताऊंगा कि कैसे हमें चेक करना है। ठीक है, सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। ठीक है, इसके बाद में under graduate, post graduate and LLB आपको दिखाई देगा। ठीक है, इनमें से आप किसी भी रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, इसके बाद कुछ लिंक्स हैं जो हमें दिखाई दे जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर एक लिंक दिखाई देता है वैकेंसी फॉर सीएलसी राउंड। ठीक है, यहाँ पर सत्ताईस जुलाई को ये लिंक एक्टिवेट हुआ था और तीस दिसंबर तक यहाँ पर एक्टिवेट रहेगा, तो इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले अपना जिला सेलेक्ट करना, आपको किस जिले में एडमिशन लेना है। इसके बाद में आपको किस कॉलेज में एडमिशन लेना है, कॉलेज का नाम। इसके बाद अगर आप यूजी में एडमिशन लेना चाहते हैं BA Bcom Bsc में, तो आपको अंडर ग्रेजुएट सेलेक्ट करना है। अगर आप PG में एडमिशन लेना चाहते हैं Ma Mcom Msc में, तो आपको पोस्ट ग्रेजुएट सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको किस कोर्स में एडमिशन लेना है वो सिलेक्ट करना, कैप्चा कोड का आंसर डाल देना, सर्च पर क्लिक कर देना। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर हमने जो कॉलेज डिटेल फिल की थी वो डिटेल हमें दिखाई दी जाएगी। साथ ही दोस्तों यहाँ पर हमें चीज़ें दिखाई देंगी। यहाँ पर सबसे पहले दिखाई देगा टोटल सीट, यानी कि जो भी कॉलेज हमने सेलेक्ट किया उस कॉलेज में टोटल कितनी सीट है वो हमें दिखाई दे जाएगा, वो नंबर हमें दिखाई देगा छह सौ तीस। और जो लास्ट में वो नंबर दिखाई दे रहा है ना वैकेंट सीट के नीचे, इसका मतलब है कि इस कॉलेज में इतनी सीटें खाली हैं, यानी कि यहाँ पर छह सौ तीस सीटें टोटल दी, जिसमें से अभी प्रेजेंट में तीन सौ इकतालीस सीट खाली है। ठीक है, अगर हम एक कॉलेज और देखें, जैसा कि देख पा रहे हैं मैंने इसकी डिटेल फिल करके रखी हुई है, तो यहाँ पर अगर हम इस कॉलेज की बात करें तो टोटल सीट कितनी एक सौ साठ। ठीक है, एक सौ साठ में से एक सौ छप्पन सीटें फुल हो गई और सीटें प्रेजेंट में कितनी खाली हैं, केवल उसके बाद चार सीटें ही खाली है। ठीक है, अगर मान के चलो यहाँ पर आपको जीरो दिखाई देता है, जैसे कि यहाँ पर जो चार दिखाई दे रहा है ना, इस चार के नीचे अगर आपको जीरो दिख रहा है तो इसका मतलब है कि इस कॉलेज में कोई भी सीट खाली नहीं है। अगर C L C fourth round आएगा भी तो इस कॉलेज के लिए नहीं आएगा, इस कोर्स के लिए नहीं आएगा, इस कोर्स के लिए नहीं आएगा, कॉलेज के लिए भले ही आएगा, कॉलेज के लिए आएगा लेकिन कोर्स के लिए नहीं आएगा जो आप कोर्स सेलेक्ट करें और उस कोर्स में अगर आपको जीरो दिखाई दे रहा है। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो अगर आपको जीरो दिख रहा है तो उसमें एडमिशन नहीं होंगे क्योंकि सीटें फुल हो गई। अगर आपको एक दो तीन चार दिख रहा है तो इसका मतलब है उसमें आपके एडमिशन हो पाएंगे और आप उसको चॉइस फिलिंग में फिल कर पाओगे। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि C L C fourth round के लिए कॉलेज में कितनी सीटें खाली, कैसे चेक करना है, सारी चीज़ें मैंने आपको समझा दी है। वीडियो को शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।